नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहद ही महतोपून जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों आज का हमारा ये एपिसोड इलाइची के फायदों से रिलेटेड है इलाइची हर भारतिये के घर में पाई जाती है यह माउथ फ्रेशनर एवं मसाला होता है जो कई तरह के व्यंजन में डाला जाता है इलाइची का स्वाद अलग तरह का होता है इससे ये सभी को भाता है इसके बहुत से स्वास्ते वर्धक फायदे भी हैं जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे इलाइची दो तरह की होती है बड़ी इलाइची छोटी इलाइची बड़ी इलाइची सबसे पहले इसके बारे में जानते हैं इसे माउथ फ्रेशनर के रूप में इस्तेमाल नहीं करते हैं या खाने में मसाले के रूप में उप्योग होती है या एक तरह का बड़ा मसाला है जो गर्म मसाला में एहम भूमी का निभाता है छोटी इलाइची के बारे में अब जानते हैं यह माउथ फ्रेशनर है जिसे खाने के बाद सभी लेते हैं इसे मीठा में उप्योग करते हैं क्यूंकि यह अलग तरह का स्वाद देती है एवं इसकी सुगंध अब को आकरशित करती है अब आएए हम जानते हैं कि इलाइची में कौन-कौन से पोशक्तत्व पाए जाते हैं आयरन, विटामिन C, नियसीन, रिबोफलेविन, पोटेशियम, मैगनेशियम, कैल्सियम यह सारे गुन पाए जाते हैं भोजन में स्वाद के साथ साथ देता है, पाचन सही करता है, यह मुह की दुरगंद को भगाता है, इनीमिया को दूर करता है, आए तो हम अब स्टार्ट करते हैं इलाइची के फायदों से रिलेटेड जानकारियों को, पाचन तंत्र को सबसे पहले तो यह मजबूत करता है, हर भारते खाने के बाद अपन कम होती है, साथ ही पेट के अंदर की सुजन कम करती है, इलाइची से गैस, एसीडीटी, खराब पेट की शिकायत दूर हो जाती है, छोटा टुकडा अदरक, दो से तीन लोंग, तीन से चार इलाइची, एक चमच, धना, इन सब को पीस कर चून बना लें, इसे रोज खाने क के बाद एक चमच पानी के साथ खाएं, पाचन से जुड़ी सारी परिशानी दूर हो जाएगे आपकी, इसके बाद आते हैं दूसरे फायदे पर इलाइची के, सर्दी खराश को दूर करती है, जी हां, सर्दी की वज़ह से कई बार गले में बहुत दर्द होता है, और अज इलाइची गर्म करती है, जिसके सिवन से शरीर में गर्महट बढ़ती है, एम सर्दी खांसी से आराम मिलता है, कपकी भी परिशानी दूर होती है, तीसरा हिचकी बंद कर देती है, जी हां, इंसान को कभी भी आचानक हिचकी आने लगती है, इसकी कुई दवाई तो नहीं ह नहीं कोई दवा बजार में आती है, कुछ नेचुरल तरीके से बंद किया जा सकता है, कई बार ये बहुत देर तक लगातार आती है, जिससे परिशानी महसूस होने लगती है, इसे बंद करने के लिए बस आपको एक इलाइची मुह में दबानी है, इसे चबाते रहिए, जो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, ब्लड प्रेशर के मरिजों को खाने के बाद इलाइची का सिवन जरूर करना चाहिए, विशयले पदार्थों को ये शरीर से बाहर निकालता है, ये इसका पांच वाफायदा है, शरीर के अंदुरूनी सफाई उतनी ही जरूरी है, ज जरीर के अंदर आपको अंधूरूनी सफाई का आसान तरीका बताता हूं है आपको रोज बस एक इलाइची खानी है इससे किडिनी से सारे विश्य लेता तो बाहर निकल जाएंगे खुद बखुद अब आईए हम छठे फायदे को जानते हैं यह दिमाग को मजबूत करता है जिहां दिमाग मजबूत करने आखों के रोशनी बढ़ाने एवं या दाश्त को बढ़ाने में इलाइची बहुत ही मददगार है इलाइची के दानों को 2-3 बादाम एवं 2-3 पीस्ते के साथ 2-3 चमच दूध डूध डालकर पीस लीजिए इसके बाद एक गलास दूध में इसे मिला कर आधा होने तक गाढ़ा कीजिए फिर इसमें मिश्री मिलाइए और खाइए ये बच्चों के लिए बहुत ही फायदे मंद होता है दिमाग को मजबूत करता है यानि कि उनकी पढ़ने की याद करने की शमता भी बढ़ती है साथवा उल्टी को ये बंद कर देता है जिहां जी में चलाना उल्टी जैसा लगना मुग का स्वाद खराब होना ऐसा कुछ भी होने पर इलाइची चबाएं थोड़ी ही देर में अच्छा लगने लगेगा आपको इसके अलावा आठवा नमबर है कि मुग के संक्रमन को ये दूर कर देता है जिहां मुग की संक्रमन इसा सबसे इलाइची बचाता है आपको सांसों में होने वाली बदबुस से बचने के लिए रोज आपको इलाइची का सेवन करना चाहिए न वह नंबर है दिल की रक्षा करता है जि फ्लाइची में मोजूद गानी इस तत्तों दिल की असकारे में सहयệc होते हैं इल अगर आपको किसी बात की चिंता है या बिना बात के आप अकेलापन में हैसूस कर रहे हैं। लगातार ऐसा होने से आप डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं। लोस भी कर सकता है दोस्तों तो आईए जानते हैं कि अगर आप अत्याथिक मातरा में इस्तेमाल करते हैं या फिर कुछ एक बीमारियों से ग्रसित हैं आप और उसके बाद इलाइची का सेवन करते हैं तो आपको क्या-क्या लोस हो सकते हैं इसलिए लोग ध्यान रखें कि जो इन बीमारियों से ग्रसित हैं या फिर जो बहुत ज्यादा मातरा में इलाइची का सेवन करते हैं वो ना करें सबसे पहले इलर्जी जिहां लागातार इलाइची खाना या ज्यादा मातरा में इलाइची खाने से शरीर में रियक्शन होने लगता है और फिर किसी भी तरह की इलर्जी होने लगती है, जिससे शरीर में खुजली, स्कीन में रेशे, लाल धब्बे आ जाते हैं, कई लोगों को इलाइची से इलर्जी का अनुमान नहीं होता है, और वे इसे खा लेते हैं, जिससे उन्हें सांस में तकलिफ होने लगती है, इस इलर्जी के कुछ एक इसके बाद अगर आप पथरी से ग्रसित हैं, जिहां, कई बार इलाइची पथरी का कारण बन जाती है, एक शूद के अनुसार पता चला है कि हमारा शरीर इलाइची को पूरी तरह से पचा नहीं पाता है, फिर अत्यधिक मातरा में इसे लेने से ये धीरे धीरे इकठे होत दे जाते हैं और गाल ब्लेडर श्टोन का कारण बन जाते हैं, पथरी के रोगी को इलाइची से परहेज करना चाहिए, ये ध्यान रखें, इसके अलावा ये रियक्शन भी कर सकता है, अगर आप किसी तरह की दवाईयां ले रहे हैं, तो कई बार इलाइची इनके साथ रि इलाइची का इस्तेमाल करें, इलाइची के नुकसान के बारे में आप जानकर घवराइए नहीं, क्योंकि इसके बहुत कम चांस होते हैं, फिर भी प्रिकॉसंस के लिए हमने पहले ही बता दिया कि आप अत्यधिक मातरा में इसका सिवन ना करें, बस इसकी आदत ना बनाए एक सिमित मातरा में गरहन करें, आपको इलाइची के फायदे और नुकसान कैसे लगे, ये एपिसोड हमारा कैसे लगा, जरूर बताइए और इसके साथ साथ, अगर आपको अच्छा लगा हो, तो लाइक, सेर जरूर करें, ताकि आपके अपने करीबियों को, आपके अपने जानने वालों को लाइफ इस्टाइल से जुड़ी हो, यानि कि उनको स्वस्थ रहने की चीजें पता हो जाएं, क्या होता है, कई बार हमारे पास इतना वक्त नहीं होता है, कि हम बहुत सारी चीजें पड़ पाएं, खाना हमारी और शधी के रूप में उप्योग की जा सकत सब्सक्राइब अगली करी में सभी जूड़े आप सभी के साथ और नई उष्ष लेकरके या फिर एक और नई जानकारी लेकरके तब तक लिए धन्य वाद नमस्कार दोस्तू अ झाल झाल झाल